अगर आपने भी अपने इंस्टाग्राम के नाम को जल्दी जल्दी में अटपटा सा रख लिया है, अब आपको अच्छा नहीं लगता है, अब आप ऐसे में सोच रहे हैं कि इंस्टाग्राम के नाम को चेंज करना है और आपको पता नहीं है कि इंस्टाग्राम के नाम को कैसे चेंज करते हैं, तो वीडियो को बिना स्किप किए वॉच करना है। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा आप अपने इंस्टाग्राम के नाम को किस तरह से चेंज कर सकते हैं। आपको एक भी स्टेप मिस नहीं करना है, तभी आप अपने इंस्टाग्राम के नाम को चेंज कर सकते हैं। और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा आप अपने यूजर नेम को भी किस तरह से चेंज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जब भी मैं कोई इस प्रकार का इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो चलिए उसके लिए आ जाते हैं हम अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर। अब मैं आपको बताऊंगा आप अपने इंस्टाग्राम के नाम को और यूजर नेम को किस तरह से चेंज कर सकते हैं। अगर आप इंस्टाग्राम का यूज करते हैं तो आपके स्मार्टफोन में इंस्टाग्राम का एप्लीकेशन जरूर होगा। तो चलिए ओपन कर लेते हैं। मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। और जैसे ही आप यहाँ पर इंस्टाग्राम को ओपन करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलने वाला है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर बॉटम में एक आपकी प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप यहाँ पर प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है एडिट प्रोफाइल, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। आपको यहाँ पर नाम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यूजर नेम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बायो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जेंडर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आपको यहाँ पर इसी तरीके से काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, लेकिन हमें तो यहाँ पर अपना नाम चेंज करना है। तो चलिए उसके लिए हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, उसके लिए आपको यहाँ पर नाम का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप यहाँ पर नाम के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, आपके सामने यहाँ पर नाम चेंज करने का ऑप्शन आ जाता है। लेकिन जैसे आप यहाँ पर नाम चेंज करने आते हैं, आपको यहाँ पर एक बात का ध्यान देना है, आप यहाँ पर चौदह दिन में दो बार ही नाम को चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिख रहा होगा, you can only change your name twice within fourteen days. तो यहाँ पर आपको सोच समझ करके ही अपने नाम को चेंज करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा एडिट कर लेता हूँ अपने नाम को। आपको यहाँ पर असलम चौधरी नाम लिखा हुआ दिख रहा होगा, लेकिन मैं इसको चौधरी को आगे कर देता हूँ और असलम को यहाँ पर पीछे ले आता हूँ, जिससे कि हमारा नाम भी एडिट हो जाएगा। और मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ तो आप भी इससे समझ जाएंगे। तो चलिए मैं अपने नाम को एडिट कर लेता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने अपने नाम को यहाँ पर एडिट कर लिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर टॉप में एक राइट का निशान देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर राइट वाले निशान पर क्लिक करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एक पॉपअप खुल करके आ जाता है। पॉपअप क्या खुल करके आता है तो चलिए देखते हैं। Are you sure you want to change your name to Chaudhary Aslam. यहाँ पर ये पूछ रहा है कि आप श्योर हैं आप चौधरी असलम के नाम को चेंज करना चाहते हैं। और उसके नीचे आप यहाँ पर देखेंगे you can only change your name twice within fourteen days, मतलब आप चौदह दिन में दो बार ही नाम को चेंज कर सकते हैं। अगर आपको नाम को चेंज करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा चेंज नेम, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं यहाँ पर चेंज नेम पर क्लिक करता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा यहाँ पर नाम चेंज हो चुका है, चौधरी असलम यहाँ पर आ चुका है।
तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं यूजर नेम की, आप किस तरीके से अपने यूजर नेम को चेंज करते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर भी आप अपने हिसाब से यूजर नेम को चेंज कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर एडिट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप मेरा यूजर नेम देख सकते हैं मिस्टर अंडर स्कोर असलम सतासी। तो इसको मैं चेंज कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं एडिट कर रहा हूँ, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये भी नाम यहाँ पर एडिट नहीं हो सकता है। तो इसके लिए मैं अपने नाम के आगे कुछ न्यूमेरिकल्स डाल लेता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर यूजर नेम में कुछ न्यूमेरिकल्स को भी ऐड कर दिया है, जिससे कि मुझे ये वाला यूजर नेम मिल सकता है। तो यहाँ पर भी चेंज करने के लिए आपको यहाँ पर टॉप में राइट का निशान देखने को मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और आपका यूजर नेम भी चेंज हो जाएगा। तो मुझे यहाँ पर अपने यूजर नेम को चेंज नहीं करना है, आप इस तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा बैक आता हूँ। तो आप अपने यूजर नेम को अगर चेंज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, अगर आप अपने नाम को चेंज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पर मुझे अपना यूजर नेम चेंज नहीं करना था, जो तरीका मैंने आपको बताया है आप भी उस तरीके को यूज करके अपने यूजर नेम को भी चेंज कर सकते हैं। तो आप भी इस तरीके को यूज करके अपने इंस्टाग्राम के नाम को, यूजर नेम को चेंज कर सकते हैं, वो भी बहुत ईजी तरीके से। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक जरूर से करके जाना, और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट करके जरूर बताएं, मैं आपकी कमेंट का रिप्लाई करूंगा। अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी डी एम कर सकते हैं। और गाइज अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने को मिलती रहे। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में।